भर पे लमंग्रास उगाया है, जो इसकी जो ढ़िखत myself होती है बिल्कुल लुक नीबू के जैसे इसमेल होती है इसलिए इसे जो है जो है ती के तरह इसका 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 माल करते है। साथ ही इम्म्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक के तरह भी आजकर लोग इसका इस्तमाल कर रहे हैं। लेमन ग्रास क्या है? यह एक पौधा है जिसकी पत्तियों और तेल का उप्योग दवा बनाने के लिए किया जाता है। थाइप फूड में मुख्यता इसका अधिक उप्योग किया जाता है। इसका उप्योग सूप, बिजिटेवल स्टॉक्स और नौनविच बनाने में किया जाता है। लेमन ग्रास का अप्योग हबल्टी में फ्लेवर के लिए भी किया जाता है साथ ही इसके काफ़ सारे हेल्थ बनिफीट्स है जैसे लेमन ग्रास एक एंटी बेक्टिरियल एंटी इंफ्लामेटरी तो था एंटी फंगल प्रपर्टी इसमें पाया जाते हैं जो कई बिमारियों वे शंक्रमन से बचाने में सहायक है अज मैं आपको लेमन ग्रास के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बाते बताने जा रही हूं सो आजकल लेमन ग्रास का सेवन काफी चलन में है इसकी अनेक फायदे के चलते लोगों ने अपने घरों में इसका पौधा भी लगाना किया जाता है क्योंकि इसमें नीम्बू जैसी खुश्बू होती है साथ ही इसमें एंटी इंफ्लामेटरी एंटी फंगल वा एंटी बेक्टिरियल गुन पाया जाते हैं जो सेहत के लिए बेहाद लाब दायक होते हैं खासकर कैंसर जैसी घातक बिमारी में लेमन ग्रास अस उपने इम्मिनिटी को बढ़ाने के जरूरत पहली सर्थ है इसके लिए उसे हेल्दी डाइट और नैचरल इम्मिनिटी बूस्टर तत्मों का सेवन बहुत जरूरी है और इसका एक बढ़िया विकल्प है लेमन ग्रास लेमन ग्रास विसेश कर दक्षिन पुर्व एशिया म उन होते हैं जो कई बिमारियों संक्रमन से बचाने में सहायक है तो आई जानते हैं कैसे करें लेमन ग्रास का सेवन लेमन ग्रास को घरों में चाय या काड़े के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं सामाने चाय में भी लेमन ग्रास की पत्तियों को उपयोग किया जा सकता है आ जैसे हाई बलड प्रेशर के मरीजों को लेमन ग्रास यूज़ करने से पहले डॉक्टर या डाइटीशन की सलाह लेनी चाहिए। कुछ लोगों को इससे अलरजी भी होती है जैसे खुजली, गले में सूजन आदी, अता सेवन से पुर्वे एक अच्छे डाइटीशन की सलाह जरूर लेनी गर्ववती और स्तनपान कराने वाली महलाओं को इसका उप्योग नहीं करना चाहिए क्योंकि इसके सेवन से महावार सुरू हो जाती है और गर्वपात का डर रहता है लेमन ग्रास का उप्योग सिमित मात्रा में करना चाहिए ज्यादा उप्योग करने से चक्कर, मिचली, ठकान, अधीक पिशाव आने जैसी समश्या हो सकती है धन्यवाद